आपने मुझे बोलने का मौका दिया। अध्यक्ष जी, दिल्ली दिल वालों की, इन्होंने तेरह पास पोस्टमार्टम किए और ये चौदह माह दिल्ली पे करना चाह रहे थे, पर इनको ये नहीं पता था दिल्ली वालों का दिल धड़कता हुआ उनको मिल गया और धड़कनें चल रही थी, उनका वो पोस्टमार्टम हुआ नहीं। मैं बताती हूँ कि उन्होंने ये आज पहली बार नहीं किया, उन्होंने दो हज़ार चार से ये दूसरी सरकारें जो बनी हुई हैं या सरकार चली हुई है उनको तोड़ के अपनी सरकार बनाई। दो हज़ार चार से हिमाचल प्रदेश में चुनी हुई सरकार को तोड़ के उन्होंने अपनी सरकार बनाई। उत्तराखंड में कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार को गिरा के उन्होंने वहां पे अपनी सरकार बनाई। उत्तराखंड में अध्यक्ष जी कांग्रेस की सरकार थी, चार साल में उन, उनका कार्यकाल खत्म करके उन्होंने वहां पे चार साल में ही निपटा दिया। हिमाचल प्रदेश में दो हज़ार सोलह की बात है ये, हिमाचल प्रदेश में भी कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार को, चुनी हुई सरकार को गिरा के भाजपा की सरकार उन्होंने वहां बनाई। दो हज़ार सत्रह में मणिपुर मणिपुर में कांग्रेस की सरकार थी, चुनी हुई सरकार थी, उसको गिरा के उन्होंने वहां अपनी सरकार बनाई। दो हज़ार सत्रह में ही गोवा में कांग्रेस की सरकार थी, वहां पे भी इन्होंने अपनी सरकार बनाई। बिहार में दो हज़ार सत्रह की ही बात है, बिहार में भी भाजपा ने अपनी सरकार बनाई। दो हज़ार अठारह मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार थी, वहां पे भी इन्होंने अपनी सरकार बनाई। मेघालय दो हज़ार अठारह की ही बात है, वहां पे भी इन्होंने चुनी हुई सरकार को गिरा के अपनी सरकार बनाई। दो हज़ार उन्नीस कर्नाटका में कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार चुनी हुई सरकार थी, उसको गिरा के अपनी सरकार बनाई। और अध्यक्ष जी दो हज़ार उन्नीस में ही सिक्किम में भाजपा का एक भी एम एल ए नहीं चुना गया, वहां पे इनकी जमानत जब्त हो गई और फिर भी इन्होंने अपनी सरकार बनाई। मुझे लगता कि उन्होंने, हमारे तो यहाँ बासठ एम एल ए है, इनके आठ एम एल ए है, शायद वो मानसिकता इनकी यहाँ पे नजर आ रही है कि सिक्किम में एक भी इनका एम एल ए नहीं था, जमानत जब्त हो गई तब इन्होंने सरकार बना ली।
उसी मानसिकता के अनुसार अभी मैंने बताया दिल्ली है दिल वालों की, यहाँ पोस्टमार्टम हो नहीं पाया क्योंकि दिल धड़कता हुआ मिल गया उनको दिल्ली का। जो चुनी हुई सरकार है, दो हज़ार इक्कीस में पांडुचेरी में भी इन्होंने अपनी सरकार बनाई, चुनी हुई सरकार को गिरा के अपनी हुई सरकार बनाई। और दो हज़ार बाईस में महाराष्ट्र में तो सभी देख रहे हैं कि किस प्रकार से इन्होंने क्या काम किया है। चुनी हुई सरकार को गिरा के एक ही पार्टी के दो गुट बना दिए। और मुझे लगता कहीं ना कहीं वो आ दिल्ली में भी Aam Aadmi Party के दो गुट बनाना चाहते थे। किस प्रकार से हमारी दिल्ली में काम हुए हैं, हमारे माननीय मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जी के घर पे जिस प्रकार से सी बी आई का छापा लगाया, उन्होंने जिस प्रकार से अपने जीजाजी वहां भेजे और वहां पे कुछ मिला नहीं। अब कह रहे जीजाजी को इतना अनुभव नहीं होगा शायद, तो अब फूफा जी को भेजेंगे। अब जीजाजी, पहले तो जीजाजी को भेजा उन्होंने, जीजाजी को कुछ मिला नहीं वहां पे। अब वो कह रहे कि फूफा जी को भेजेंगे, शायद वो बड़े हैं, उनको एक्सपीरियंस ज्यादा होगा। अब फूफा जी की बारी अब आने की। किस प्रकार से तंग किया जाए, जिस प्रकार से शिक्षा में काम हुआ दिल्ली में, दिल्ली में क्या इसकी चर्चा पूरे देश विदेश में हो रही है। और अध्यक्ष जी, मैं आ, अपनी विधानसभा की बात बताती हूँ। मेरी विधानसभा में टैगोर इंटरनेशनल स्कूल है और वहाँ पे क्लास वन ऑफिसर की बीवी अपनी लड़की को वहाँ पढ़ाती थी। उसने मुझे बताया कि मैंने अपनी बच्ची को प्राइवेट स्कूल से निकाल के तुम्हारे सर, दिल्ली सरकार के स्कूल में कराया।
कंप्लीट कीजिए प्रमिला जी, कंप्लीट कीजिए। आज समय बहुत कम है, वक्ता बहुत ज्यादा है।
अध्यक्ष जी, ये गलत बात है, जब मैं बोलती हूँ जब भी आपको लगता है कि खत्म करिए खत्म करिए।
नहीं, आज आप बहुत अच्छा बोल रही हैं।
अभी फूफा तो आया भी नहीं, अभी अभी तो जीजा ही आया है, मतलब मतलब ऐसे ही।
चलिए, समय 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 खराब ना करें, विषय पर रहें, विषय पर रहें।
अध्यक्ष जी, जिस प्रकार से भाजपा की सरकार दिल्ली सरकार को गिराने का काम कर रही है, ये अनमोल रतन है, इनका कोई मोल नहीं है। ये जितना कहते ना हीरे को जितना आप तराशोगे उतनी उसकी चमक और निकलेगी। तो इसी प्रकार से हमारे विधायक, हमारे मुख्यमंत्री, हमारे उप मुख्यमंत्री, सारे विधायक अनमोल रतन है, इनका कोई मोल नहीं है, ये अनमोल है।
इसी प्रकार से इनको लगता है कि ये बातें हजम नहीं हो रही, जिस प्रकार से शिक्षा में काम हुआ है। अध्यक्ष जी, उनको पता कि बच्चे पढ़ गए, देश का भविष्य है। इनके मेरे, मेरे अंदर जो शब्द है उनके मुंह में हलक में डंडा दे देंगे। उनको ये बेरा है कि बच्चे पढ़ गए और उन्होंने सवाल पूछने शुरू कर दिए, उनके हलक में डंडा देंगे फिर। इसलिए वो चाहते हैं कि बच्चे ना पढ़े, उनसे सवाल ना पूछे।
कंप्लीट कीजिए।
और अब उनको पता है चिंता किस चीज की है, उनको पता है गुजरात, गुजरात से डर रहे हैं कि गुजरात में Aam Aadmi Party आ गई तो भाजपा के जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री हैं उनका क्या हाल होगा। वो बौखलाए इस चीज से हैं, बौखलाए वे गुजरात से हैं, हिमाचल से हैं, राजस्थान से हैं, हरियाणा से हैं। उनको बौखलाहट वहां से है कि किस प्रकार से इनको यहाँ डिस्टर्ब रखो, इनको काम मत करने दो। अगर हमारे मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री अपने स्कूलों में नहीं जाएंगे तो हमारी शिक्षा का वो जो स्तर ऊपर था वो कहीं ना कहीं नीचे आ जाएगा। उनकी सोच है वो, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। कितने हमारे विधायकों को फर्जी केस बनाए, जेल में डाला गया, मेरे ऊपर भी केस बनाया गया भाजपा के कार्यकर्ता के द्वारा, तो उसमें कुछ मिला नहीं। कई बनाए, अभी तो चल भी रहे हैं। तो वो ये काम करे जो बीस बीस करोड़ में हमारे एम एल ए को खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। अभी जिस प्रकार से मैंने बताया, हमारे जो एम एल ए है उनका कोई मोल नहीं है, वो अनमोल है। जिस प्रकार से दिल्ली की सरकार को गिराने का काम कर रहे हैं, कल भी टीवी में दिखा रखे थे कि एम एल ए, कुछ एम एल ए संपर्क में नहीं है, संपर्क में नहीं है, फिर उनको पता चल गया संपर्क में है सारे सारे संपर्क में, अब पता चल गया उनको। और अच्छी बात उनको सुनना पसंद नहीं है, अच्छी बातें उनके कानों में जाई वो उनको अच्छा नहीं लगता।
चलिए, धन्यवाद प्रमिला जी, कंप्लीट करिए, कंप्लीट करिए।
धन्यवाद अध्यक्ष जी, आपने मुझे बोलने का मौका दिया।
आज आज प्रमिला जी ने बहुत खूबसूरत वक्तव्य दिया।